Hello friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आप सभी का welcome है हमारे चैनल में द foodlifeprocess में। आज मैं आपके साथ ये वायरल, बहुत वायरल हो रखा है बेसन ब्रेड टोस्ट की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। पता है इस रेसिपी में क्या है? ये बहुत ही इजी रेसिपी है, ख़ास बात यही है और बहुत ही झटपट से बनती है। तो चलिए इसे बनाने चलते हैं। इसे बनाने के लिए हम एक बाउल में चार से पाँच चम्मच बड़े चम्मच के ना हम बेसन ले लेंगे। उसके बाद हम इसमें अपनी पसंद की जितनी भी आपको सब्जियां पसंद है वो आप सारी की सारी डाल सकते हैं। मैंने इसमें गाजर का इस्तेमाल किया है, थोड़े से गाजर डाले हैं, एक हरी मिर्ची जो कि मैंने बारीक काट के रखी थी वो हम डाल देंगे। और उसके बाद एक मीडियम साइज़ का प्याज वो मैंने पहले से ही चॉप करके रखा था वो हम डाल देंगे। इन सबको डालने के बाद ना हम इसमें कुछ मसाले डाल देंगे, सूखे मसाले। तो चलिए मैं बताती हूँ आपको सूखे मसाले में क्या डालना है। सूखे मसाले में हम आधा चम्मच हल्दी डालेंगे और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। थोड़ा सा धनिया पत, धनिया पाउडर डाल दीजिएगा चुटकी भर, उससे इसका टेस्ट और अच्छा आता है। उसके बाद ना हम इसमें नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। मैंने इसमें आधा चम्मच नमक डाला था। और नमक डालने के बाद ना इसे थोड़ा थोड़ा पानी कर डाल के इस बैटर को अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा ताकि एक थिक बैटर रेडी हो जाए। इसका हमें बैटर जो है ना रनी नहीं बनाना है, थोड़ा सा मीडियम होना चाहिए इसका बैटर ताकि ये ब्रेड पे ना अच्छे से स्प्रेड हो सके। तो चलिए हमारा बैटर ना ऑलमोस्ट लगभग रेडी है। इसमें एक साथ ना आप पानी मत डालिएगा, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालिएगा तो उससे ना आपको पानी की कंसिस्टेंसी पता चलती जाएगी कि आपको कितना पानी और ऐड करना है। इस चलिए हमारा बैटर बन के रेडी है। तो चलिए अब हम इसका टोस्ट बनाने चलते हैं। सबसे पहले हम ना तवा चढ़ा लेंगे, फ्राइंग पैन। उसमें मैंने तेल डाल दिया है, तेल एक चम्मच के करीब डाला है और उसे हम पूरी तरीके से कढ़ा तवे पे ना स्प्रेड कर देंगे। उसके बाद हम इसमें एक ब्रेड, इस रेसिपी में वाइट ब्रेड का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई डिफरेंस नहीं आएगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो भी ये टोस्ट ना उतना ही क्रिस्पी और क्रंची बनेगा, उतना ही टेस्टी बनेगा। उसके बाद हम इसमें बेसन का जो बैटर हमने बनाया था वो हम स्प्रेड कर देंगे। स्प्रेड करते वक्त ध्यान रखिएगा कि ये इवनली पूरी तरीके से स्प्रेड होना चाहिए, तभी इसका क्रंचीनेस ना इसमें आपके टोस्ट में बन के आएगा। तो इस तरीके से आप स्प्रेड कर दीजिएगा। जब आपका बेसन का बैटर स्प्रेड हो जाए ना ब्रेड के ऊपर, तो उसके ऊपर थोड़ा सा तेल और डाल दीजिएगा ताकि ना ये बेसन का बैटर अच्छे से कुक हो जाए। तेल डालने के बाद हम तेल को भी अच्छे से पूरी तरीके से स्प्रेड कर देंगे ब्रेड के ऊपर।
हम ना इसे ढक कर ना पकने के लिए छोड़ देंगे। इसे ना हमें मीडियम फ्लेम पे कुक करना है, दो मिनट के लिए कुक करना है। दो मिनट बाद मैं आपको ढक्कन हटाकर चेक करवा रही हूँ। इसे टर्न कर दीजिएगा, फ्लिप कर दीजिएगा, ताकि ना नीचे से ना ये एक तरफ एक तरफ से कुक हो चुका है, तो ये ब्रेड ना सिका चुकी है, तो हमें इसे फ्लिप कर देना है। उसके बाद हल्के हल्के हाथों से इसे प्रेस कर लेना है, कर दे। अब ना दूसरी तरफ भी ना अच्छे से ना बेसन का बैटर जो है ना वो स्प्रेड कर दीजिएगा, ताकि दोनों तरफ से ना अच्छे से कोटिंग हो जाए और ये क्रिस्पी दोनों तरफ से लगे, बेसन का फ्लेवर आ जाए। तो इस तरीके से स्प्रेड कर दीजिएगा। जैसे ही ये स्प्रेड हो जाए तो इस पर फिर से थोड़ा सा तेल डाल के उसको पूरी तरीके से स्प्रेड कर दीजिएगा और ना उसके बाद इसे फिर से कुक होने के लिए छोड़ दीजिएगा। ढक्कन लगाकर आपको कुक करना है ताकि आपका बे, बेसन का जो बैटर है वो अच्छे से कुक हो जाए। इसे दो मिनट के लिए ढक्कन लगा के कुक करेंगे। दो मिनट बाद मैं आपको फिर से चेक करवा रही हूँ। हम इसे फ्लिप करके दिखाऊंगी मैं आपको कि हमारा besan breadtoast एक साइड से पूरी तरीके से कुक हो चुका है। इसे हल्के हाथों से अब इस तरीके से प्रेस करते हुए ना कुक कर लेंगे। इसी तरीके से आप हल्के हाथों से इसे उलटते पुलटते ना अच्छे से दोनों साइड से ना कुक कर लीजिएगा। ये तो एक मेथड है besan breadtoast बनाने का। मैं अब मैं आपको दूसरा मेथड भी आपको इसी video में बताऊंगी कि आप दूसरे तरीके से आप besan breadtoast कैसे बना सकते हैं। तो ये हमारा टोस्ट बनके रेडी हो चुका है। तो चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं। उसके बाद मैं आपको दूसरा मेथड बताती हूँ कि हमारा दूसरा मेथड क्या है besan breadtoast बनाने का। और वो भी बहुत इजी मेथड है, उसे भी आप बहुत आसानी से बना सकते हैं ये टोस्ट। सबसे पहले हम इसे निकाल लेते हैं, हटा देते हैं तवे से, और फिर उसके बाद दूसरा मेथड मैं आपको बताती हूँ। मेथड ये है कि आप ना ब्रेड को ना इस तरीके से बैटर के बाउल में ना डिप कर दीजिएगा और जो भी बैटर है ना वो ब्रेड पे आप यहीं पे स्प्रेड कर दीजिएगा बैटर को ब्रेड के ऊपर, और इसे अच्छे से डिप कर दीजिएगा। इससे क्या होगा कि ना आपको ना बार-बार उस पर अलग-अलग दोनों तरफ से फ्लिप करके अलग-अलग से ऊपर से ना आपको बैटर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन इस मेथड में ना आपको एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा, जब भी आप बैटर में बैटर में अपना ब्रेड डिप करेंगे ना तो बैटर थोड़ा ना बैटर के कारण ना ब्रेड आपका सॉगी हो सकता है, तो टूट सकता है। तो आप ना बहुत ध्यान से इसे स्प्रेड कीजिएगा, लगाइएगा। और अगर आपको थोड़ा सा भी बैटर लग रहा है कि कम है तो आप बाद में ऊपर से इस तरीके से स्प्रेड कर दीजिएगा और थोड़ा सा ऑयल डाल के इसे स्प्रेड करके फिर से कुक कर सकते हैं। आप इस रेसिपी में ऑयल ज़्यादा अवॉइड करना चाहते हैं तो अगर आप चाहें तो इसमें ना ऊपर से ऑयल ना भी डालें तो भी ये बहुत अच्छे से कुक हो जाएगा। इसे इस तरीके से टर्न करिएगा, दो कलची का हेल्प ले लीजिएगा ताकि ना आपका ब्रेड ना टूटे ना। इसे हल्के हाथों से इस तरीके से प्रेस करते हुए आप इसे कुक कर लीजिएगा। तो अब हम इसे फिर से एक बार ढक देते हैं ताकि हमारे नीचे का बेसन का जो लेयर है वो अच्छे से कुक हो जाए। और इसे याद रखिएगा, हमें मीडियम फ्लेम पे ही कुक करना है और ओवर कुक नहीं करना है कि आप ज़्यादा क्रिस्पी के, के चक्कर में आपका बेसन जो है जल जाए, वो भी नहीं करना है। इस तरीके से आप इसे हल्के हाथों से प्रेस करते जाएंगे ना तो ये बहुत अच्छे से बेसन की लेयर की कोटिंग ना जो होती है ऊपर से वो कुक हो जाती है और अंदर से ब्रेड भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो रहता है। तो इस तरीके से हमारा besan breadtoast बनके रेडी है। चलिए अब हम इसे तवे से निकाल लेते हैं। आपने देखा मैंने दो मेथड बताया इस टोस्ट को बनाने के लिए और दोनों कितना सिंपल है, इजी है। इसे मैंने चाय के साथ सर्व किया है, इवनिंग टी के साथ। आप इसे ब्रेकफास्ट में भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत टेस्टी लगता है और बहुत क्रंची लगता है। तो अगर आपको मेरी वीडियोस, मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब का आइकन ज़रूर press. Do like, share and subscribe my channel. Thanks for watching. Bye bye.